Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सोहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों आज मैं आपको Indusind Bank पे एनालिसिस देने वाला हूं। एनालिसिस बस साफ है कि भाई स्टॉक के अंदर तो अभी हमें ट्रेड करना नहीं है, क्योंकि स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई से ब्रेकडाउन से रिजेक्ट होकर स्टॉक आके नीचे बैठा है और स्टॉक के अंदर एक ही ब्रेकडाउन लेवल है, वो ब्रेकडाउन लेवल ये है। अगर Indusind Bank ये वाला ब्रेकडाउन लेवल ब्रेक करता है तो मैं स्टॉक के अंदर फॉल यहाँ तक देख रहा हूँ, यहाँ तक मैं देख रहा हूँ, एंड उसके बाद स्टॉक के अंदर फॉल यहाँ तक, यानी स्टेप बाय स्टेप दो तरीके का फॉल देगा। अगर 1338 का लेवल ब्रेक करता है, ब्रेकडाउन से इसने जो ब्रेकआउट बना के बायर को ट्रैप करने के लिए आया था, ये बायर ट्रैप हो चुके हैं। अगर आप भी Indusind Bank में हो दोस्तों, आप ट्रैप होने के चांसेस ज़्यादा है, क्योंकि 1338 का लेवल अगर Indusind Bank ब्रेक करता है तो डायरेक्ट फॉल है। क्या है? डायरेक्ट फॉल है। एंड ब्रेकडाउन है, ब्रेकडाउन रिजेक्शन है, ब्रेकडाउन रिजेक्शन है, ब्रेकडाउन लेवल को मल्टीपल ब्रेकआउट बनाया, यहाँ पे ब्रेकआउट बनाया, यहाँ पे ब्रेकआउट बनाया, रैली। अब कई लोग ये भी सोच रहे हैं कि यहाँ से ब्रेकआउट बनाया तो इसको भी ब्रेकआउट बना के ऊपर जाएगा, तो मैं वो देख नहीं रहा हूँ Indusind Bank में। स्टॉक इम्प्रॉपर रैली में है और डिविडेंड ओवरबॉट में हम लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग कर लिया। One two seven zero, one two one zero, one one nine zero, ये थे हमारे प्रॉफिट बुकिंग। उसके बाद भी स्टॉक इतना बढ़ गया तो कई लोग बोल रहे हैं सोहेल भाई हम लोगों ने अर्ली एग्जिट कर लिया, हम लोगों ने सही एग्जिट किया। अगर स्टॉक यहाँ पे इतना नहीं भागता, आप मुझे मैसेज नहीं करते थे भाग गया, सोहेल भाई अच्छा हुआ स्टॉक गिर गया, आपने एग्जिट करवा दिया। अभी देखो साइकोलॉजी है, स्टॉक भागता है तो सोचते हैं कि भाई मिस हो गया, स्टॉक नहीं भागता है गिर जाता है तो सोचते हैं कि हाँ भाई हम लोगों ने सही टाइम पे एग्जिट किया। तो दोस्तों हम लोगों ने सही टाइम पे ही एग्जिट किया है, स्टॉक बायर ट्रैप करने के लिए ऊपर गया है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि भाई इस तरीके के ट्रैपिंग में आप मत फंसिए, इसीलिए मैं अपडेट वीडियो अपलोड करते हुए अपडेट देते रहता हूं स्टॉक्स के अंदर कि हम लोगों को चौकन्ना रहना चाहिए स्टॉक में जब स्टॉक ब्रेकआउट एंड ब्रेकडाउन पे काम करता है। और मैं आपको आज के दिन गारंटी देता हूँ, लिख कर देता हूँ, लिख के ले लो मेरे हाथ से, जब तक Indusind Bank न्यूट्रल लेवल पे आके प्रॉपर पोजीशन इस तरीके से प्रीवियस ब्रेकआउट्स पे नहीं बनाता, मैं Indusind Bank में रैली देख नहीं रहा हूँ। अगर रैली देख भी रहा हूँ तो मैं रैली देख रहा हूँ बिलो 1100 में रैली देख रहा हूँ दोस्तों, उसके पहले मैं स्टॉक में रैली नहीं देख रहा हूँ। तो मेरा सजेशन भी आपसे यही है कि भाई स्टॉक से थोड़ा दूर रहो, संभल के रहो। एंट्री लिए हैं तो 1338 का स्टॉप लॉस लगा के चलो। ये था मेरा एनालिसिस Indusind Bank पे और छोटा सा अपडेट। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.